आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके कुछ प्रश्नों का उत्तर देना चाह रहा हूँ और मेरी कोशिश होगी या कि सात दिन में एक वीडियो इस विषय पर आ जाए जिसमें आपके कुछ महत्वपूर्ण जिज्ञासाएँ हों। तो आपके यदि कोई और जिज्ञासा होगी आज की वीडियो के बाद किसी भी विषय पर, तो जितनी मेरी समझ है उसके अनुसार मैं आपको उसका उत्तर दूंगा। तो आज का जो पहला है, परंतु आप कोशिश यही कीजिएगा कि आप ऐसे प्रश्न रखें जिससे कि अन्य को भी लाभ हो, यानी सार्वजनिक प्रश्न हो। निजीगत प्रश्न भी उत्तर दिए जा सकते हैं, परंतु ये सोशल प्लेटफॉर्म है, अच्छा नहीं होगा यहाँ पर। उसके लिए आपको निजी रूप से ही संपर्क करना चाहिए, वह अच्छा रहेगा। तो पहला प्रश्न यह लेते हैं कि एक लेक्चरर है फिजिक्स के, उनका प्रश्न है। तो ये हैं श्री मृत्युंजय यादव जी। इनका प्रश्न है, हालांकि इन्होंने उत्तर भी दिया है और उसके साथ ही प्रश्न भी पूछा है, मतलब ये कंफर्म होना चाहते हैं। लिखते हैं कि matter is the intersection of consciousness and time, is it true Guru ji? तो इनका कहना है कि जो पदार्थ है वह चेतना और समय का इंटरसेक्शन है, यानी वे दोनों जहाँ मिलते हैं वहाँ पर ही पदार्थ बनते हैं।
तो मैं इनको रिप्लाई कर रहा हूँ और चूँकि इनका प्रश्न जो है इंग्लिश में है तो रिप्लाई भी इंग्लिश में कर देता हूँ और अनुवाद भी साथ में कर देता हूँ, संक्षेप में करता हूँ मैं और हिंदी में थोड़ा बहुत समझा दूँगा कि consciousness firstly interacts with a space element and after that it inter- intersects with time. Means the resultant of a consciousness and space element, that resultant intersects with time and then it becomes matter. Means firstly space inter- interacts, then time interacts. Though we could say that space and time both are related and both are so intermingled that it is very almost impossible to separate them. Even then, space factor is more subtle than time factor. The reason is that time depends upon any element to exist for itself. If there is no element, there cannot be any time. And time is only relative. So in order to become relativistic, it is necessary that time should wait for the elements to happen and then it could interact or it could measure the event which would follow that. कहने का तात्पर्य है मित्रों, भक्तों, कि जो चेतना है उसका पहले जो है समय के साथ नहीं बल्कि स्पेस के साथ इंटरेक्शन होता है। यह अवश्य है कि इस स्पेस और टाइम ये दोनों इंटर रिलेटेड हैं और एक दोनों के अस्तित्व पर निर्भर हैं एक तरह से। फिर भी टाइम जो है वह ज़्यादा निर्भर इस अर्थ में हो जाता है कि जब तक दो सापेक्षिक चीज़ें ना हो, जब तक कोई सापेक्षिक चीज़ नहीं, चीज़ नहीं हो, तब तक समय का कोई मतलब नहीं रह जाता है। समय सदैव तुलनात्मक ही होता है। तो यह जो स्पेस है, उसका अस्तित्व में होना अनिवार्य है, तभी जाकर के समय हो सकता है। कोई ना कोई एलिमेंट होगा तभी जाकर समय होगा, अन्यथा समय का कोई मतलब नहीं रह जाता। तो मैं समझता हूँ कि आप सब समझ गए होंगे। उसके बाद पदार्थ की उत्पत्ति हो जाती है। अब इसके बाद आ, एक रमेश चंद जी हैं, उनकी यह जिज्ञासा है, हालाँकि व्यक्तिगत है लेकिन फिर भी कुछ सामान्य लोगों के लिए भी प्रयोग का है, अन्य लोगों के भी इस्तेमाल का है। इनका कहना है कि वज्रौली क्रिया जब की जाती है तो अंदर से झटका सा लगता है और बूंद बूंद करके पेशाब सा आता है। तो यह बात बहुत लोगों को होती है, क्योंकि वज्रौली क्रिया काफ़ी ताकतवर क्रिया है और जिनकी जो है मल या मूत्र की जो ग्रंथि है और मांसपेशियाँ हैं और जो वहाँ की नसें हैं, वे कमज़ोर यदि पड़ जाती हैं तो उस पर एक्शन हो जाता है। वहाँ आपको पेशाब की नली पर भी हो जाता है, किडनी पर भी हो जाता है। पूरा वह जो क्षेत्र है गुदा द्वार से लेकर के नाभि तक का क्षेत्र, जो कि स्वाधिष्ठान चक्र, मणिपूरक चक्र और मूलाधार चक्र, ये तीनों से संबंधित चक्र हैं। तो ये तीनों ही चक्र जो है उसमें भूमिका निभाते हैं, तब जाकर के हम वज्रौली क्रिया कर पाते हैं। इसलिए जब करते हैं और जब मांसपेशी कमज़ोर रहती है तो एक झटका सा लग जाता है और पेशाब भी आ जाता है, क्योंकि अभी पेशाब पर उतना नियंत्रण नहीं होता है, वीर्य पर नियंत्रण नहीं होता है, कुछ लोगों का वीर्य भी निकल जाता है। परंतु जिन्हें आध्यात्मिक साधना करनी है, जिन्हें वहाँ की शक्ति का, वहाँ की जो मांसपेशियाँ हैं, वहाँ जो शक्ति इकट्ठी हो रही है, उन, उनका जो है रूपांतरण करना है, उनको बदलना है और सूक्ष्मतर ऊर्जा में जहाँ वो स्थूलतर है, वहाँ उन्हें सूक्ष्मतर ऊर्जा में बदलना है। यानी भौतिक ऊर्जा को हमें आध्यात्मिक ऊर्जा में बदलना है। ये याद रखिएगा, ऊर्जा का शब्द का प्रयोग जो है भौतिक भी होता है और आध्यात्मिक भी होता है। और कुछ लोग दोनों को एक ही अर्थ में समझ लेते हैं। आध्यात्मिक ऊर्जा है, वो इस भौतिक ऊर्जा का सूक्ष्मतर पहलू है। भले वह ऊर्जा है, लेकिन वह सूक्ष्मतर पहलू है। यानी इस ऊर्जा का वो एक तरह से बहुत रिफाइंड फॉर्म है वह। और वह जो है, जल्दी से इस तरह से मापने में नहीं आ सकता। जैसे कि सामान्य रूप से हम इस ऊर्जा को माप लेते हैं तो वैसे हम माही नहीं माप सकते हैं। जैसे कि गुरुत्वाकर्षण शक्ति है तो यह जल्दी से डिटेक्ट नहीं होती है। यह तो एक हम लोग अनुमान लगाते हैं कि ये गुरुत्वाकर्षण शक्ति ऐसे कोई चीज़ ऊपर से गिर गई नीचे तो हम एक अनुमान लगाए कि गुरुत्वाकर्षण शक्ति से गिर गई। लेकिन हम लोग जो है इस तरह से उसको प्रत्यक्ष उसका प्रत्यक्षीकरण नहीं कर सकते हैं। तो हम लोग रेट ऑफ़ फॉलिंग ऑब्जेक्ट के हिसाब से जो है हम लोग एक अनुमान लगा लेते हैं कि यही गुरुत्वाकर्षण शक्ति होगी। <laughs> लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि वही हो, उसमें और कई कारण हो सकते हैं जो जो कि उसके गिरने की गति को रोक सकते हैं या घटा सकते हैं। तो उसी तरह से यह जो है आध्यात्मिक ऊर्जा जो है वह वज्रोली क्रिया से माध्यम से ये एक जैविक एनर्जी होती है। हम्म, ये वाइटल फोर्स है। तो इससे यह होता है तो यह जो है इफ़ेक्ट डालता है और हमें धीरे धीरे अध्यात्म की ओर ले जाता है, एथरिक स्टेट पर ले जाता है, फिर वहाँ से और भी सूक्ष्मता प्रज्ञा के स्तर पर ले जाता है, आत्मा के स्तर तक ले जाता है। तो यह वज्रोली मुद्रा ये प्राथमिक साधना है अध्यात्म में, और यह काफ़ी ज़्यादा दबाव डालता है मूलाधार चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र और मणिपुर चक्र पर। तो उसमें पेशाब वगैरह निकल जाते हैं, परंतु घबराना नहीं चाहिए व्यक्ति को, लगातार करते रहना चाहिए। एक समय ऐसा आएगा कि पेशाब बंद हो जाएगा या फिर पानी जो है आप कम पिए और उसके बाद उसको करें तो धीरे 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 वह स्थिति आ जाएगी। पेशाब करके फिर आप इसको करने बैठें, पेशाब पहले ही कर लें और इसको करके बैठें, करने के लिए बैठें, तब जाकर आके आप देखेंगे कि ऐसी स्थिति नहीं आएगी और आप ठीक हो जाएँगे और वो आपकी शक्ति जो है वो आ जाएगी। अब इसके बाद जो है एक राहुल मालविया जी हैं, उनका उनका पूछना है कि यह जो सर्वयोनि मुद्रा है, यह किस चक्र को सही करती है? देखिए, सर्वयोनि मुद्रा है, यूँ तो उसका हम सभी चक्रों में प्रयोग कर सकते हैं। मुद्रा लगाते हैं जब हम तो उसके बाद हम किस चक्र पर ध्यान करते हैं और हमारा चक्र, हमारा विषय क्या है, ध्यान का विषय क्या है, उस पर निर्भर करता है कि हम किस चक्र को सही कर रहे हैं, यानी पहले से सुधार कर रहे हैं। तो हमारा जो विषय है वह कैसा है? इसी सर्वयोनि मुद्रा को लेकर के हम लोग मूलाधार चक्र में भी जो है, जो दोष है उसको दूर कर सकते हैं, स्वाधिष्ठान में भी कर सकते हैं, मणिपूरक में भी कर सकते हैं, अनाहत में भी कर सकते हैं, विशुद्धि में भी कर सकते हैं, आज्ञा में भी कर सकते हैं, सहस्त्रार में भी कर सकते हैं, निश्चित ही कर सकते हैं। हमारा विषय सिर्फ़ बदलता चला जाएगा और हमारा जो फोकस पॉइंट है वह बदलता चला जाएगा, हमारे मंतव्य बदलते चले जाएँगे और हमारे साधना की जो पद्धत है वह बदल सकती है। मुद्रा एक ही रहेगी तो इसमें सभी में इसका आप, आप प्रयोग कर सकते हैं। तो इसलिए सर्वयोनि मुद्रा जो है यह सभी चीज़ में प्रयोग होती है। और योनि का एक अर्थ यह होता है कि जहाँ से हम उत्पन्न होते हैं, तो जिस जगह से ऊर्जा का बहाव आता है, वो चाहे कोई भी चक्र है, हम उसमें प्रवेश कर सकते हैं इस योनि मुद्रा के ज़रिए। तो सर्व योनि मुद्रा का सभी में प्रयोग कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अब इसके बाद एक धीराज गोले हैं, उनकी यह जिज्ञासा है, उन्होंने ये पूछा है कि हम शिव पुराण अपने घर में रख सकते हैं क्या पढ़ने के उद्देश्य से, और यदि ऐसा कर सकते हैं तो इस ग्रंथ को किस प्रकार पढ़ना चाहिए और क्या कोई विशेष नियम का पालन करना चाहिए जिससे इस ग्रंथ का मान रखने में कोई त्रुटि न हो, और किस प्रकार पढ़ना, जिसे कहाँ बैठकर पढ़ना चाहिए या किस प्रकार के शारीरिक अवस्था के साथ इत्यादि। महाराज, आशा है आपको मेरी शंका समझ में आ गई होगी। तो कोई भी जो ग्रंथ होता है, वह अध्ययन किया जाता है श्रद्धापूर्वक। अगर श्रद्धा नहीं है तो ग्रंथ जो है फिर पुस्तक की तरफ़ पढ़ने से कोई मतलब बहुत ज़्यादा नहीं रह जाता है, फिर सिर्फ़ इंफॉर्मेशन उससे मिल सकता है हमें और उसके हम लॉजिक को समझ सकते हैं। लेकिन अगर हम उसके अधिकतर चीज़ों को ग्रहण करना चाहते हैं तो हमारे पास श्रद्धा होनी चाहिए। तो इसलिए किसी भी ग्रंथ को लेकर बैठें, चाहे किसी पुराण को लेकर बैठें या गीता को लेकर बैठें या उपनिषद को लेकर बैठें, वेद को बैठें, योग सूत्र ग्रंथ को लेकर बैठें या न्याय सूत्र ग्रंथ को लेकर बैठें या कोई भी ग्रंथ को लेकर हम बैठते हैं तो श्रद्धा के साथ बैठें। और इनको जो पढ़ने की दिशा अगर पूछे हैं तो ये शिव पुराण जो है ये हम किसी भी दिशा में पढ़ सकते हैं, लेकिन ईशान कोण इसका सबसे अच्छा माना जाता है, जो कि पूरब और उत्तर का कोण होता है, उस कोण में बैठ के पढ़ना सबसे उचित होता है। अपने घर के भी आप जो है ईशान कोण में जो आपका कमरा हो वहाँ पढ़ें या मंदिर में पढ़ें या खुले स्थान पर पढ़ें तो यह अच्छा होता है। और और यह इन्होंने जो जानने की कोशिश की है कि इसको किसी नियम विशेष के साथ पढ़ना चाहिए। तो देखिए, ये सब नियम वगैरह तो हम लोग स्वयं ही बनाते हैं। वैसे उसमें हर ग्रंथ के अपने नियम होते हैं, नियम लिखे रहते हैं। तो कुछ लोग जैसे है शिव पुराण है, सिर्फ़ सोमवार के सोमवार को पढ़ते हैं, कुछ लोग सिर्फ़ प्रातः काल पढ़ते हैं। तो ऐसा आप नियम बना सकते हैं। यह नियम आपके रेगुलरिटी के लिए है, यह आपकी सहूलियत के लिए है। आपके पास कैसा समय बचता है, कब बचता है, उसके हिसाब से आप इसको करें। यह है कि आप जितना शुद्ध मन से और जितना तरोताज़ा होकर के पढ़ेंगे, यानी प्रातः काल यदि आप पढ़ते हैं, नहा धो करके पढ़ते हैं, तो यह आपको ज़्यादा ही फलदायी सिद्ध होता है, क्योंकि उस समय व्यक्ति का दिमाग तरोताज़ा है तो बातें अच्छे से दिमाग में प्रवेश कर जाती हैं। अब इन्होंने पूछा है ग्रंथ का मान रखने में कोई त्रुटि न हो जाए तो हमें किन नियमों का पालन करना चाहिए। तो ग्रंथ का अपमान भला आप क्यों करेंगे? जब आप श्रद्धा से पढ़ रहे हैं तो आप नहीं करेंगे, आप तो संभाल के ही रखेंगे अच्छा से। इसको कुछ लोग कपड़े में रखते हैं, बांध करके रखते हैं, कुछ लोग ऐसे भी जहाँ पढ़ते हैं वहाँ रखते हैं, साफ सुथरे जगह में रखते हैं, अलमारी में रखते हैं, फिर निकाल के पढ़ते हैं। तो आप से तो अपमान होने की कोई मतलब ही नहीं है। अब दूसरे लोगों की बात है तो दूसरे लोग छेड़छाड़ कर सकते हैं, तो ऐसे लोगों से तो खैर आपको बचा कर रखना चाहिए। ऐसे लोगों को मना भी कर सकते हैं अगर घर के आदमी हैं तो। और इसमें त्रुटि नहीं होगी क्योंकि आपका हृदय पवित्र है तो फिर ये जो गलती से अनजाने में भूल से कभी कुछ हो जाता है तो उसका कोई बहुत मतलब नहीं होता है। ज़्यादा मतलब है कि हम और आप क्या मस्तिष्क में रखे हैं, हम लोग किस सोच के साथ जी रहे हैं। हमारी जो भावना होती है, हमारे जो इरादे होते हैं, वे महत्वपूर्ण है। तो अगर इरादा आपका श्रद्धा से भरा हुआ है तो ऐसा नहीं होता है। ऐसे भी भक्त हुए हैं जो कि भगवान के सर पर, शिवलिंग के ऊपर लात रख करके भी आराधना किए हैं। तो उसके ऊपर ही सो जाते थे। एकनाथ जी के विषय में कहा जाता है कि उस पर वो लात रख भी रख देते थे। तो उससे मतलब नहीं है। अगर हम पवित्र हैं तो हम ईश्वर के बच्चे हैं तो हम उनकी गोद में भी रह सकते हैं, उनके पीठ पर भी बैठ सकते हैं, सर पर भी बैठ सकते हैं। यह तो हमारा प्रेमपूर्ण अधिकार बनता है। हाँ हमारे इरादे सुंदर होने चाहिए, इरादे नेक होने चाहिए, बस बात उतनी होती है। एक रोहित जाधव जी लिखे हैं, पूछे हैं कि अपने गुरु की खोज कैसे करें? तो पहली बात मैं आपको बता दूँ कि आप गुरु की खोज कभी नहीं कर सकते, क्योंकि आप जब भी खोजेंगे आप अपने हिसाब से खोजेंगे। आपकी अपनी जो सोच है, अपनी जो व्यक्तिगत अवस्था है, उसके अनुसार ही खोजेंगे। गुरु ही सदैव शिष्य को खोजता है। उसमें आपकी भूमिका क्या होगी? बस आपकी भूमिका इतनी होगी कि जिनकी बातें आपको अच्छी लगे, जिनके रहन सहन आपको अच्छे लगे, जिनसे आपको अपने जीवन में कुछ परिवर्तन, कुछ बेहतर होता नजर आए, आध्यात्मिक अर्थ में, भौतिक अर्थ में नहीं, आध्यात्मिक अर्थ में, तो आप समझना कि आप सही जगह पर पहुँच गए हैं। फिर वे आपको स्वयं ही चुन लेंगे। आपको बस उनके पास रहना है, उनकी बातों को सुनना है, उनके बताए हुए उपदेशों को ग्रहण करके उनके अनुसार आपको चलने की कोशिश करनी है। तो रोहित जी से मैं यही कहूँगा कि आप के विचारों को जो सकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहे हैं, आपकी भावनाओं को जो सकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहे हैं इस तरह से कि उसका एक आध्यात्मिक मोड़ ले रहे हैं, तो आप समझिए कि वे गुरु आपके लिए सही है। और वास्तव में जो गुरु हैं वह आपके भीतर हैं, जो वास्तविक गुरु हैं।
तो वे कौन गुरु हैं? वे गुरु हैं जो आपको यह बतलाते हैं कि यहाँ पर यह न्यायपूर्ण है, यहाँ पर यह अन्यायपूर्ण है, यह सत्य है, यह असत्य है, इसका बोध कराते हैं। हर एक व्यक्ति के भीतर में ईश्वरीय चेतना विद्यमान है तो वह चेतना जो है इतनी समर्थ होती है कि उसे सही और गलत का एहसास करा सकती है, मनुष्य में नहीं सभी जीवों में। तो यदि आप उस चेतना के प्रति जागरूक हो गए हैं तो आप देखेंगे कि आप सही विचार को ग्रहण करते हैं, सही ग्रंथ को ग्रहण करते हैं, सही तथ्य को ग्रहण करते हैं और बाकियों को आप छांट देते हैं, नज़रअंदाज कर देते हैं, हटा देते हैं या उस, उसके खिलाफ होकर के आलोचना करते हैं। तो आपको बस इसी में से रहना है और आपके लिए जो है सत्य और न्याय जो है और प्रेम, यही गुरु है। इसी पर आप टिके रहिए और वो बातें जो इनसे मेल खाती हैं वो जहाँ भी मिल जाएं बस आप उसको ग्रहण करते जाइए। अब बात ये उठती है कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास वो आध्यात्मिक क्षमता होती है, वो जो तत्वदर्शी होता है, तो अगर आपने इन गुणों को ध्यान में रखा हुआ है तो वह व्यक्ति भी अवश्य ही मिल जाएगा और वहाँ पर आप अपने आप ही टिक भी जाएंगे, क्योंकि उससे अच्छा फिर कुछ लगेगा ही नहीं। इसका अर्थ कभी यह नहीं है कि आप अपने विवेक के चक्षु को, अपनी बुद्धि के चक्षु को बंद कर लें, ऐसा नहीं है। आप विवेक और बुद्धि के चक्षु को खुला रखें और उसे कभी भी दमित नहीं करें, सदैव उसे प्रखर करें। और जो सोना होता है उसे आंच का भय नहीं होता है, तो आपके द्वारा जो परख होगी वह भी आपके काम ही आएगी और कल्याण के लिए ही होगी और यही तरीका होना चाहिए। हालांकि यह भी सत्य है कि आप की अवस्था ऐसी नहीं हो सकती है कि आप सदगुरु को पहचान सकें। सदगुरु ही आपको पहचान सकता है कि आप वास्तव में वह पात्र हैं और तब आपके अनुसार से वह साधना आपको बताता है और आप उस, उस पथ पर चलते हैं और आपको अपनी भी शक्ति कुछ वह देता है। उसके पास पहुंचने से ही, आप पास अगर नहीं भी पहुंचे हैं, सिर्फ उससे वैचारिक रूप से भी यदि आप जुड़े हैं कहीं पर भी, तो आपको ऊर्जा मिलती रहेगी, आपको दिशा निर्देश मिलता रहेगा। क्योंकि दूरी और समय यहाँ पर बहुत महत्व की चीज़ नहीं होती है, क्योंकि यहाँ जो निर्देश होते हैं वो आध्यात्मिक स्तर पर होते हैं तो जिनके चक्र जागृत होते हैं, वे वहाँ से आपको निर्देश दे दिया करते हैं, आपको मिल जाया करते हैं। यह बात अवश्य है कि गुरु के भौतिक रूप से भी सानिध्य में रहने का भी बहुत फायदा होता है, भावनात्मक रूप से रहने का साथ में फायदा होता है, अन्यथा मानसिक रूप से तो आप रह सकते हैं। तो आप अपने को बेहतर बनाते रहिए, गुरु की फिक्र मत कीजिए, ईश्वर स्वयं सबके लिए व्यवस्था कर देता है। तो अब इन्हीं का उसी में अगला पार्ट है कि कि ऐसे कहाँ खोजे हैं कि जो गुरु अध्यात्म की गहराई तक ले जाए। तो आपको अध्यात्म की गहराई तक जाना है तो आपको खोजने की जरूरत नहीं है, ईश्वर स्वयं आपको खोज लेंगे, गुरु स्वयं खोज लेंगे। गुरु ईश्वर स्वरूप ही होता है, वह स्वयं ही आपको खोज लेगा और आपको उस गहराई तक ले जाएगा। आप चलने के लिए तैयार तो हों। लोग कहते तो हैं कि अध्यात्मिक गहराई तक जाना चाहते हैं, लेकिन जब जाने की बारी आती है तो फिर उन्हें बहुत सारी चीज़ें जो अध्यात्म के लिए गैर महत्वपूर्ण है वे उन्हें महत्वपूर्ण लगने लगती हैं। तो आप जो है जो गैर महत्वपूर्ण है उसको पहचानिए और उससे अपना राग और द्वेष अपना अलग करते जाइए और फिर जो है आप अध्यात्म की गहराई में उतरेंगे और आपको निर्देश मिलता रहेगा। अब एक सज्जन है, इनका चैनल है डिवाइन समाधि का करके, तो इनकी जिज्ञासा है, अज्ञान का बीज अज्ञान ही उपजेगा।
तो अब इनका यह कहना है कि जो अज्ञान के बीज लिए हुए हैं, वह अज्ञान ही उपजता है। तो यह जो है एक तरह से व्यंगात्मक शैली में प्रयोग किया गया है। ऐसा है कि बीज जो है सभी का ज्ञान का ही होता है। अज्ञान का भी बीज ज्ञान ही है, अज्ञान नहीं है, क्योंकि बीज मूल है। बीज हम उसी को कहते हैं। तो बीज तो सबके ज्ञान ही है, परमात्मा ज्ञान स्वरूप है तो बीज तो वही है। भगवान कृष्ण ने गीता में कहा है कि मैं ही बीज हूँ, सभी प्राणियों का बीज मैं ही हूँ। तो यदि भगवान ही बीज हैं तो फिर वे अज्ञान स्वरूप कैसे हो जाएँगे? तो अज्ञान स्वरूप, अज्ञान भी है कहीं पर तो उसका बीज तो परमात्मा ही है, ज्ञान स्वरूप ही है। वास्तव में अज्ञान और ज्ञान क्या होता है कि ज्ञान का ही जो स्थूल स्वरूप होता है, जो भौतिक स्वरूप होता है, वही अज्ञान कहलाता है। जहाँ पर टाइम फैक्टर आ जाता है, जहाँ पर मैटर पदार्थ आ जाता है, जहाँ व्यक्ति, जहाँ ऊर्जा आ जाती है, वह जो है, वह अज्ञान हो जाता है, और कोई बात नहीं है। ज्ञान ही जब अभिव्यक्त होता है स्थूलता में, पदार्थ स्वरूप में आकर के, तो अज्ञान कहलाता है। इसीलिए उसका जो बीज है वह ज्ञान ही है, और यही इसी अज्ञान का ही सहारा लेते हैं हम, तो धीरे धीरे ज्ञान की ओर चलते हैं। तो इसी अज्ञान के सहारे से धीरे धीरे हम ज्ञान की ओर चलेंगे, क्योंकि इसका वास्तव में इसका मूल जो बीज है वह ज्ञान ही है। तो वो सूत्र हमें फिर पकड़ा देता है, पुनः जो है हम वापस उसकी ओर चले जाते हैं। इसलिए अज्ञान के प्रति इतने भी ज्यादा बेरहम मत होवे, <laughs> उसे इतना भी द्रोह करने की जरूरत नहीं है। वो तो करुणा की चीज है, करुणामय होना चाहिए। तो अब तो डिवाइन समाधि जी को मुझे लगता है कि मेरा उद्देश्य उन्हें समझ में आ गया होगा।
अब इसके बाद ये है कि एक राजनीतिक जिज्ञासा है। चीन इनका नाम है, इन्होंने पूछा है कि गुप्त साम्राज्य तक हिंदू धर्म भारत के बाहर भी गया, क्योंकि तब हम धनशाली थे, लेकिन अब हम इतना अमीर न रहे और इसका फायदा उठाया जा रहा है। ये भाजपा भी वोट के पीछे है। मुझे ये पार्टी केवल वोट के लिए हिंदू का मतलब प्रयोग करने जैसा है। आपका क्या मत है भाजपा पर? <laughs> तो पहली बात बता दूँ मैं कि कोई भी जो साम्राज्य है, कोई भी सभ्यता है, यह धनवान तभी कोई भी सभ्यता धनवान बन जाता है जब उस सभ्यता में प्रबंधन बहुत अच्छा होता है, फाइनेंस का प्रबंधन अच्छा होता है और तकनीक और विज्ञान बहुत आगे होता है। मूलतः विज्ञान और तकनीक यही हमें धनवान बनाते हैं। तो यदि हम कभी धनवान थे तो इसलिए कि उस वक्त जितने भी अन्य सभ्यताएँ थी उनकी अपेक्षा में हम कुछ बेहतर थे, तो ही हमारे पास धन आते थे सरप्लस। हम जो क्योंकि आपके पास टेक्नोलॉजी होगी तो आप कुछ बनाएँगे बनाएँगे और आप बेचेंगे, तो उसमें जो है आपको जो है लाभ मिलेगा, मार्जिन आपको मिलेगा। यदि आपके पास तकनीक नहीं है तो आप जो उत्पादन करेंगे उन्हीं को आप बेचेंगे, और बिना तकनीक के आप बहुत बेहतर बड़ा उत्पादन नहीं कर सकते। आपके पास कुछ संसाधन रहेंगे भी तो वे कुछ दिनों में समाप्त हो जाएँगे और आपकी स्थिति फिर दयनीय हो जाएगी। तो गुप्त काल के पहले भी हम लोग समृद्ध थे, गुप्त काल में भी थे। उसके बाद की जो बात आती है तो उसमें भी धन हम लोग के पास थे, ऐसी बात नहीं है। ब्रिटिश पीरियड तक भी हम लोग के पास धन थे। अंग्रेजों ने यहाँ से बहुत ज़्यादा दोहन शोषण किया और यहाँ से बहुत ले गए।
अंग्रेज़ों से हारने के पीछे या जो मुस्लिम आक्रांता थे, जो उधर बाहर से आए, उनसे हारने के पीछे कारण हम सिर्फ़ साइंस टेक्नोलॉजी था। हम लोग का प्रोडक्शन का टेक्नोलॉजी जो खाद्य वस्तु उत्पादन इन सब में तो उस वक्त भी सही था। लेकिन हमारे जो आर्म्स और एम्यूनिशन जो थे, मिलिट्री टेक्नोलॉजी थी, वह अवश्य ही पिछड़ रही थी। जब हम लगातार हर क्षेत्र में शोध नहीं करते हैं, रक्षा क्षेत्र में शोध नहीं करते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कि हम पिछड़ जाएँगे। क्योंकि हम जब सुरक्षित रहेंगे तभी हम कोई संसाधन का प्रयोग कर पाएँगे और हम शिक्षा का बढ़ावा दे पाएँगे। तो हर समय हर दिशा में शिक्षा को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। ये जो है वो पीछे जाने की जो प्रवृत्ति होती है लौटने की, उसमें नहीं होनी चाहिए। प्रतिगामी हमारी शिक्षा पद्धति नहीं होनी चाहिए। सदैव जो है हमारी शिक्षा पद्धति जो है आगे के लिए ही होना चाहिए, भविष्योन्मुखी होना चाहिए और पूरे एनालिसिस के साथ होना चाहिए। तो हम लोग उसके बाद भी करते रहे, लेकिन हम लोग मिलिट्री टेक्नोलॉजी में पिछड़ गए, इसलिए हम लोग मुस्लिम आक्रांता से हारे। इसके इसके कारण ही जो है यहाँ पर मुसलमानों का साम्राज्य रहा। लेकिन धीरे धीरे वे यहाँ बस गए, परंतु उनके पास भी साइंस टेक्नोलॉजी बेहतर नहीं थी। वह तो उन लोगों ने जो पश्चिम के देश थे, उनसे उन लोगों ने जल्दी से उस चीज़ को खरीद लिया, बना लिया, उसका नकल कर ली। हालाँकि उनके पास अपनी कोई ऐसी तकनीक नहीं थी, क्योंकि इस्लाम जो है साइंस पर ज़ोर ही नहीं देता। तो ये साइंस पर ज़ोर नहीं देता, ये किसी से खरीद सकते हैं, चुरा सकते हैं, उधार ले सकते हैं, बस ये कर सकते हैं, नकल कर सकते हैं, यह कर सकते हैं, स्वयं नहीं बना सकते। और पश्चिम के देशों ने जब वहाँ ईसाइयों ने खुद ही ईसाइयों के विरुद्ध में ईसाइयों की जो संस्थाएँ थी, जो धर्म संस्थाएँ थी, उसके खिलाफ में वे स्वयं जब खड़े हो गए और उनकी रूढ़िवादिता के खिलाफ आवाज़ उठाने लगे और उनके अत्यधिक अधिकारों के प्रति आवाज़ उठाने लगे, तो वहाँ पर जो है क्रांति आई, औद्योगिक क्रांति इसलिए आई क्योंकि पहले रेनेसां आया, वहाँ जन जागृति हुई, औद्योगिक क्रांति फिर आई, उससे जो है उन लोगों ने साइंस टेक्नोलॉजी में विकास किया और उसके कारण ही उनके पास सरप्लस जो मनी है वहाँ पर जाने लगा, क्योंकि प्रोडक्शन जो कर रहे थे, आप पाँच रुपये की चीज़ बना करके उसको पाँच हज़ार में बेच सकते हैं, अगर आपके पास तकनीक बेहतर है जो दुनिया में कहीं उपलब्ध नहीं है और वो उपयोगी है तो। तो वैसा करने से ही वे अमीर बन गए।
तो यह क्रम जारी रहा और अभी भी जो है वे सब अभी आगे हैं, परंतु अब भारत भी इसमें शोध कर रहा है और भारत भी आगे बढ़ रहा है। भारत ने समझ लिया है कि विज्ञान और तकनीक के विकास से ही हम आगे बढ़ सकते हैं, फाइनेंस मैनेजमेंट से आगे बढ़ सकते हैं, अपने यहाँ उत्पादन से आगे बढ़ सकते हैं और अपने रक्षा की जो ज़रूरतें हैं उसको भी पूरा करने के लिए हमें साइंस पर ज़ोर देना पड़ेगा, नए हथियार बनाने पड़ेंगे और उसको अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी, ताकि बेच करके उनसे भी कमाएँ हम। तो ऐसा अब भारत कर रहा है। अब बात सवाल उठती है, अब यहाँ जो अब पार्टी के विषय में कहा गया कि ये जो हिंदुओं का फ़ायदा उठा रही है, तो ऐसा है कि ये सब कुछ सप्लाई और डिमांड के ऊपर निर्भर करता है, हर चीज़ अर्थव्यवस्था का जो है। तो जो अब यह राजनीतिक चीज़ों में भी यह प्रयोग होता है। हिंदुओं को कांग्रेसियों ने सताना शुरू किया, हिंदुओं के खिलाफ जो है साजिशें शुरू की, हिंदुओं के खिलाफ जो है उनकी कार्यशैली कार्य योजना बनने लगी, उनके बाहर से निर्देश आने लगे। इस देश की सभ्यता संस्कृति जो थी उसको नष्ट करने की उन लोगों ने ठान ली, क्योंकि वहाँ पर ईसाइयों का प्रभुत्व हो गया। तो अब जो है ईसाई का प्रभुत्व हो गया और मुस्लिमों की वे सुन रहे थे, हिंदुओं के विरुद्ध हो रहे थे। जो ये बहुसंख्यक देश है, इसी बहुसंख्यक देश में इन्हीं के वोट से, इन्हीं के खिलाफ में, इन्हीं के पैसे लेकर के काम हो रहे थे। तो अब हिंदू सब सोचने लगे कि अब हम जाएँ तो कहाँ जाएँ। तो ज़ाहिर सी बात है कि एक एक हिंदुओं में डिमांड उठी कि हम लोग की बातों को भी कहने वाला कोई होना चाहिए। तो ज़ाहिर सी बात है जब डिमांड उठेगी तो सप्लाई हो जाएगी। तो लिहाजा 1980 में भारतीय जनता पार्टी बन गई, जिसके विषय में इसने पूछा है इन्होंने। तो उस डिमांड के कारण ये पार्टी बन गई। पहले शायद जनसंघ के रूप में थी यह पार्टी, कब से थी वो एग्जैक्ट डेट तो मुझे ख्याल नहीं है, लेकिन उसी पार्टी के और इधर उधर से कुछ मिल करके भारतीय जनता पार्टी बना दी गई। और इन लोगों ने जो है, जो अल्पसंख्यक के प्रति जो तुष्टिकरण की जो रणनीति चल रही थी कांग्रेस की और अन्य दलों की, और हिंदुओं के ऊपर जो अत्याचार हो रहे थे, हिंदुओं की सुनी नहीं जा रही थी, इनके त्योहारों पर आक्रमण हो रहा था, इनके खिलाफ जो है लव जिहाद चल रहा था, इनके मंदिरों का अधिग्रहण कर लिया गया था, अभी भी किया गया हुआ है, अभी छूटा थोड़ी ना है। और बहुत सारे जो मंदिर हैं उनका अधिग्रहण करके उनके पैसे को ईसाइयों को दे देते थे, और ईसाइयों से जो है फिर जो है हिंदुओं को धर्मांतरण कराने की योजना पर काम होता था, उनके चर्चों को बढ़ा बढ़ावा दिया जाता था। जितने अल्पसंख्यक थे उन लोगों को संविधान में स्थान दे दिया गया, उनको स्कूल कॉलेज खोलने के लिए अनुमति दे दी गई, उनको उसमें छूट दी जाती है, उनको पैसे दिए जाते हैं, उनके अल्पसंख्यक आयोग बना दिए गए, उन लोग को, उनके मौलवी पादरी इन सबको वेतन दिया जाता है। और उसके अलावा वहाँ पर उनको अपने हर तरह के चीज़ों को पढ़ाने की छूट थी जो उनके ग्रंथ संबंधित थी, जबकि हिंदू यहाँ बहुसंख्यक हैं, हिंदुओं को अपने यहाँ के ग्रंथों को पढ़ाने के लिए भी अलाउ नहीं किया गया। ये सब जो है अत्याचार हो रहे थे। वहाँ वो अनावश्यक बहुत ही ज़्यादा फीस लेते हैं, हिंदुओं के ही बच्चे वहाँ पढ़ते हैं और उनसे बहुत ज़्यादा फीस वसूल करके फिर उन्हीं के खिलाफ में उन्हीं के कुछ लोगों को, गरीब लोगों को भी धर्मांतरण कराते हैं, उन्हीं का पैसा ले करके उन्हीं से धर्मांतरण उन्हीं का करते हैं। तो यह सब जो बहुत लंबी चौड़ी साजिश चल रही थी, तो इसके खिलाफ में जो है हिंदू समुदाय ऐसा जुटा हुआ था। तो हिंदू समुदाय ने इस पर जो है आपत्ति उठाने शुरू की। तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का उदय हुआ। हिंदुओं को दिखा कि ये हमारा त्राण करेंगे, तो उन लोगों ने उसका समर्थन करना शुरू किया। तो जाहिर सी बात है कि अब भारतीय जनता पार्टी उसके माध्यम से सत्ता में आ गई, लेकिन सत्ता में आ गई, लेकिन भारत का संविधान जो है जब तक संविधान का संशोधन नहीं किया जाता है, क्योंकि प्रस्तावना में तो यहाँ सेकुलर सोसाइटी बनाया गया है, तो सेकुलर सोसाइटी बनाया गया है तो ये जो है हिंदुओं के खिलाफ में तो कुछ नहीं बनने देते हैं, लेकिन हिंदुओं के समर्थन में भी कुछ नहीं बना पा रहे हैं और इनको ज़रूरत भी नहीं महसूस हो रही है, क्योंकि ये सत्ता भोग रहे हैं। जो राजनेता लोग होते हैं वो सत्ता ही भोगने के लिए होते हैं, वो उनको जिस भी मुद्दे पर कोई समर्थन दे दे उसी की बात करते हैं। तो इसमें भारतीय जनता पार्टी भी अपवाद नहीं है, वो भी ऐसा करने लगी और उनके प्रतियोगी के रूप में जो है शिवसेना भी आई, लेकिन उतनी सफल नहीं होगी क्योंकि वो जो है क्षेत्रवाद में फंस गई। तो हो सकता है कि कुछ समय बाद इन लोगों को, अन्य लोगों को जो हिंदू होने की वजह से भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दे रहे हैं, उनको कोई विकल्प रूप मिल जाए, कोई ऐसी पार्टी और भी खड़ी हो सकती है जो कि हिंदुओं की बात करे तो भारतीय जनता पार्टी के पैरेलल वो खड़ी हो सकती है, प्रतियोगिता हो सकती है, तो उसमें ये हो सकता है। अब इसके बाद है कि जहाँ तक मेरा अपना मानना है कि कोई भी पार्टी हो चाहे वो जनता की पार्टी नहीं मानी जाएगी और जनता का शासन नहीं माना जाएगा। शासन तो जनता का तभी होगा जब जनता स्वयं कानून बनाए और इसके लिए स्मार्टफोन इसकी ज़रूरत हो और वोटिंग जो है ई वोटिंग हो।
तो ऐसा अगर हो जाता है कि बैठे बैठे मोबाइल से वोटिंग करते हैं, किसी व्यक्ति को नहीं चुनते हैं, बल्कि किसी कानून को चुनते हैं और अधिकारियों को, कर्मचारियों को हटाने का, प्रमोशन देने का, आदेश देने का निर्देश जब मिलेगा तो ही प्रजातंत्र माना जाएगा और तब यह राजनीतिक विकास वास्तव में माना जाएगा। तो यही मेरा मत है। और कोई भी पार्टी हो तो अपने सत्ता के लिए ही लड़ रही है, जनता के लिए नहीं लड़ रही है, ना लड़ेगी। जनता की अपनी पार्टी होनी चाहिए जो जनता ही के लिए लड़े और फिर सिर्फ संविधान और कानून बने, जनता के द्वारा बने। जब भी कोई जनप्रतिनिधि रहेगा तो वो अपने हित की ही करेगा। तो वीडियो बहुत लंबा हो गया। अब आगे जो है वह बाकी बहुत सारे प्रश्न हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रश्न आते हैं, तो फिर मैं आपको उत्तर दूंगा अन्य वीडियो में। तो इसमें इतना ही। आप लोगों को और भी कुछ पूछना है तो इसमें आप कमेंट बॉक्स में जाके पूछेंगे तो मैं फिर वीडियो बना करके आपको उत्तर दूंगा। ओम।